ओम श्री परमात्मने नमः। आज मैं आपको F R I forest research institute का नज़ारा दिखाती हूँ। यहाँ देखिए अब कितना अद्भुत दृश्य है ये। वृक्ष लगे हुए हैं यहाँ पे। एफ़ आर आई का मुख्य ध्येय यही है कि जंगलों में जो लकड़ियों का कटाव होता है, जंगलों का, वहाँ पर वृक्षारोपण करना। क्योंकि जब नए नए वृक्ष लगते रहेंगे तो हमारी पृथ्वी सूनी नहीं होएगी हरियाली से और धरती हरी भरी रहेगी। जब जंग, जंगलों का कटाव होता रहेगा और नए वृक्ष नहीं लगेंगे तो हमारा जीवन तो बहुत बेकार हो जाएगा इन वृक्षों के बिना। और यहाँ पे तरह तरह के विभिन्न, ये देखिए इस पेड़ की पत्तियाँ देख रहे हैं कैसी लाल लाल, बहुत खूबसूरत हैं ये। इसमें इतना क्लियर चमक नहीं आ रही, इनकी चमक रही है ये बहुत ज़्यादा। और तोतों के झुंड के झुंड कलरव कर रहे हैं, वो उड़ रहा है एक दूर तोता। ये देखिए इनकी आवाज़, विभिन्न पक्षियों की। जब मैं छोटी थी तो सोचती थी, काश ये पक्षी धरती पे ही चलते रहते और उड़ते ना। लेकिन अब मैं सोचती हूँ कि नहीं, ईश्वर ने जो कुछ सोचा है, कुछ सोच के ही बनाया है। अगर ये भी धरती पे चलते तो पृथ्वी पे पैर रखने की भी जगह नहीं रहती। और ये कैसे जाते हैं? नहीं कोई अपने गेट के अंदर तो घुसने नहीं देता, जैसे हम जानवरों को निकाल देते हैं। जानवर आ सकते हैं कोई हमारे घर में? नहीं। लेकिन पक्षी, वो तो मनमौजी है अपने। जहाँ जाए, एक घर से दूसरे घर, दूसरे से तीसरे, और शहर, जंगल, कहीं किसी का बगीचा, इधर से उधर, बड़े स्वच्छंद होके जब इनके झुंड के झुंड अपनी कलोल उससे करते हैं अपना गुंजन तो आहा, क्या सुंदर नज़ारा होता है, क्या बताऊँ, आनंद आ जाता है। घंटों टाइम का पता ही नहीं चलता कि कैसे समय बीत गया। सूर्य देव डूबने को हैं, वो देखिए कैसे चमक रहे हैं। और गीता जी में एक श्लोक मैंने पढ़ा, एक उसमें लिखा था कि जिसका अर्थ है कि क्या नाम, मनुष्य को अपने रहने के स्थान से मोह नहीं होना चाहिए। और हमें तब भी कितना मोह है, मैं ये सोच रही थी इन्हें देख के हमें कितना मोह है अपने घर से, लेकिन इन्हें तो कोई मोह नहीं होता। हमारे यहाँ एक बार एक बुलबुल ने बच्चे दिए, अंडे दिए, उनके बच्चे हुए चार बच्चे, और जब वो एक एक करके उड़ गए तो घोंसला खाने रह गया। जब उस खाली घोंसला रह गया तो मैंने पूछा अपने किसी फ्रेंड से कि ये आए नहीं है यहाँ पे बुलबुल। तब मेरी फ्रेंड ने मुझे बताया कि वो अब नहीं आएँगे, क्योंकि ये एक बार जहाँ पे बच्चे देते हैं फिर दोबारा नहीं आएँगे वहाँ पे। अब ये फिर दूसरा जगह कहीं घोंसला बनाएँगे, फिर उसमें बच्चे देंगे और उसके बाद फिर वहाँ से उड़ जाएँगे। यानी कि अपने जीवन काल में ये जितनी बार भी बच्चे देगी तो उस घोंसले को छोड़ देगी, जबकि हम ऐसा नहीं कर सकते। इन्होंने तो कोई गीता जी नहीं पढ़ी है, देखिए जरा, कितने खुश रहते हैं। बहुत कम देखा है मैंने पक्षियों को रोते हुए। हमेशा खुश रहते हैं। हमें भी इनसे देख के मैं यही सोचती हूँ कि खुश रहना चाहिए। और हर चीज़ में, हर स्थान में, हर जगह में अपने को एडजस्ट करने की कोशिश करनी चाहिए। इसी के साथ ही मैं अपने शब्दों को विराम दूँगी। अब फिर दोबारा जब आऊँगी आपके पास, कोई छोटी सी बात जो मेरे मन को अच्छी लगेगी, वो आपके साथ शेयर करूँगी। अगर आपको मेरी बात अच्छी लगी हो तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।